Hello and welcome back to step by step study. कैसे हो आप सब? मैं हूं स्वाति और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। आज की वीडियो का टॉपिक है hardware and software. जैसे कि मैंने डिस्कस किया था कि इस वीडियो में मैं आपको कंपैरिजन बताने वाली हूँ hardware और software के बीच में, प्लस कितने तरीके के हमारे पास software होते हैं, उसमें आपका जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम ये क्या काम करता है, तो ये सब चीज़ें हम इस सॉफ्ट इस वीडियो में देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो के साथ। Hardware कंप्यूटर के फिज़िकल पार्ट्स जिसको हम टच कर सकते हैं वो होते हैं आपके hardware. जैसे कि माउस, सीपीयू, कीबोर्ड, इन सब चीज़ों को आप टच कर सकते हो, तो इसी वजह से इनको बोलते हैं hardware. कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ जिसको आप सामने देख रहे हो, अपने सामने मान लो आपके कंप्यूटर है, जिस चीज़ भी चीज़ को आप टच कर सकते हो, फॉर एग्जांपल एक कीबोर्ड है, सामने कीज़ को टच कर सकते हो आप, सीपीयू को टच कर सकते हो आप, सामने की स्क्रीन को टच कर सकते हो, तो जो भी चीज़ को आप टच करके फील कर सकते हो उसको हम बोलते हैं hardware, right. Hardware is a physical part of a computer. It can be touched. No task can be perform by hardware without software. Software के बिना कोई भी टास्क आप hardware से परफॉर्म नहीं करवा सकते। अब जब तक आपके कंप्यूटर में, फॉर एग्जांपल आपने लैपटॉप लिया हुआ है, सामने आपके लैपटॉप है, अगर सामने स्क्रीन ही नहीं आएगी, बिना स्क्रीन ही नहीं होगी, आपका software ही नहीं डला होगा अंदर, तो क्या आप उसमें कुछ भी परफॉर्म कर सकते हो? आप कुछ भी परफॉर्म नहीं कर पाओगे उस hardware से। ये it is total waste of time and total useless, your hardware is total useless. अब आप ये देख लीजिए, जैसे कि कीबोर्ड से आप कुछ भी कीज़ दबाएंगे तो क्या आप उस पर कोई भी कीज़ दबा के कुछ भी परफॉर्म कर पाएंगे? क्या कोई इनपुट दे पाएंगे? और इनपुट देना भी चाहेंगे तो देंगे कहाँ, जब तक हमारे पास software ही नहीं है तो हम इनपुट देंगे कहाँ पर? तो कोई भी टास्क हम hardware से परफॉर्म नहीं करवा सकते बिना software के। जो वायरस होता है वो हमेशा software को इफ़ेक्ट करता है, कभी भी hardware को इफ़ेक्ट नहीं करता। अब आपके कीबोर्ड है, माउस है, कभी आपने ये देखा है कि आपके वायरस की वजह से hardware ख़राब हो गया हो? नहीं, आप hardware को ये ख़राब नहीं होता, हमेशा software आपके अफेक्ट होता है आपके कंप्यूटर के वायरस के थ्रू या फिर कंप्यूटर बग के through. Duplicate copies of hardware हम नहीं बना सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अब आप चाहो कि भाई मैं कंप्यूटर को या फिर मैं माउस को पेस्ट करके दूसरी जगह पे डाल दूं, या फिर मैं माउस को एक पेन ड्राइव में लेके दूसरे कंप्यूटर में एक माउस को डाल दूं, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? आप चाहते हो कि सीपीयू को आप पेन ड्राइव में लो और दूसरे कंप्यूटर में डाल दो, क्या ये पॉसिबल है? तो नहीं, ये पॉसिबल नहीं है बिल्कुल भी। तो duplicate copies of hardware can not be made and hardware can not be transferred electronically. Hardware को हम ट्रांसफ़र भी नहीं कर सकते electronically.
software software क्या चीज़ है? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस या program which can be executed by a CPU. ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं या जिनको हम प्रोग्राम भी बोल सकते हैं, जो एग्जीक्यूट हो सकते हैं सीपीयू के द्वारा, उसी को हम बोलते हैं software, राइट। किसी भी टास्क को परफॉर्म करने के लिए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस की ज़रूरत होती है, उसे प्रोग्राम बोलते हैं। प्रोग्राम के सेट को software बोलते हैं। सेट ऑफ प्रोग्राम्स को क्या बोलते हैं हम? software. अगर software की बात करें तो it is set of programs. All right, program है क्या आपका और ये प्रोग्राम क्या है? प्रोग्राम है आपका सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो इंस्ट्रक्शंस हम कंप्यूटर को देते हैं उसे बोलते हैं हम प्रोग्राम, ठीक है। और इंस्ट्रक्शन क्या है? It is set of valid syntax, set of valid syntax. अब समझ में आ गया। software है आपका सेट ऑफ प्रोग्राम्स, प्रोग्राम्स हैं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस है आपके set of valid syntax, right. Smallest unit of software अगर आपसे पूछा जाए, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ software क्या है, तो याद रखना है स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ software है आपका मॉड्यूल। ऑल राइट, सिंटैक्स क्या होता है? वो रूल्स जो स्पेसिफाई करते हैं the correct combined sequence of symbols that can be used to perform correctly structured program using a programming language. Programming language में सिंटैक्स क्या कंटेन करता है? Strings that is similar to words much like human beings या फिर ह्यूमन लैंग्वेज। सिंटैक्स डिस्क्राइब करता है कि लैंग्वेज को, लैंग्वेज वेरिएबल्स को और करेक्टर्स को may be combined into strings, right. तो अब आपको समझ में नहीं आया होगा सिंटैक्स, आई एम श्योर। तो अब मैं आपको एक हिंदी में समझाती हूँ इसका मतलब। सबसे पहली चीज़, दो क्वेश्चंस और कर लो। पर्सन हु डेवलप software उसको क्या बोलते हैं? पर्सन हु डेवलप software, जो software को डेवलप करता है पर्सन, उसको हम बोलते हैं programmer, right. Collection of modules को बोला जाता है software. कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स या फिर कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स या फिर कलेक्शन ऑफ मॉड्यूल।
को software बोला जाता है। ऑल राइट, सिंटेक्स रूल्स होते हैं जो स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज को डिफाइन करते हैं। ये रूल्स होते हैं जो structure of symbols, pronunciation and words of programming language को कंट्रोल करते हैं। सिंटेक्स के बिना मीनिंग या फिर सिमेंटिक्स हम बोल सकते हैं, meaning of language is impossible to understand. किसी भी लैंग्वेज का मीनिंग समझ पाना सिंटेक्स के बिना इम्पॉसिबल है। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये लिखा कार आई हैव अ, अगर ये बिना सिंटेक्स के लिखा हुआ है, ठीक है, विदाउट सिंटेक्स। अगर इसमें एक वैलिड सिंटेक्स हम लगा देंगे तो इसका बन जाएगा एक meaningful sentence, that is I have a car. तो ये होता है सिंटेक्स का यूज़ कि एक सेंटेंस को मीनिंगफुल लैंग्वेज देना, एक प्रोग्राम को, एक कोड को मीनिंगफुल लैंग्वेज देना। अगर सिंटेक्स ऑफ लैंग्वेज फॉलो नहीं होता तो कोड अंडरस्टैंड नहीं हो पाएगा कंपाइलर और इंटरप्रेटर से, ठीक है। कंपाइलर क्या काम करता है आपका? कंपाइलर कन्वर्ट करता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को, जैसे कि Java, C plus plus into binary form. Compiler क्या काम करता है? हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में, लो लेवल या फिर हम कह सकते हैं मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। मशीन लेवल कौन सी होती है? ज़ीरो वन ज़ीरो वन की फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, जो कि कंप्यूटर अंडरस्टैंड कर सकता है, ठीक है। सिंटेक्स अगर गलत होगा तो कोड कंपाइल नहीं होगा, सिंटेक्स गलत होगा तो कोड भी कंपाइल नहीं होगा। इंटरप्रेटर का क्या काम है? जो एग्जीक्यूट करता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सच एज जावास्क्रिप्ट और पाइथन एट अ रन टाइम, उसे बोलते हैं हम इंटरप्रेटर। बेसिक सिंटेक्स जो है आपका, basic syntax fundamental rules of programming language होते हैं, ये बेसिक सिंटेक्स होता है आपका fundamental rules of programming language. Without these rules it is impossible to write a functional code, right. अब software के बारे में थोड़ा और पढ़ लेते हैं। Software can not be touched. अब आप सामने देखो स्क्रीन है, ठीक है। अब आप चाहो कि आप वर्ड्स को टच कर लो तो क्या आप टच कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना। आप किस चीज़ को टच कर पाओगे? सिर्फ अपनी स्क्रीन को। अब आप अंदर कोई मान लो ये मैंने पिक्चर बना दी है, इसको आप समझ लो कि ये कोई भी बहुत ही बढ़िया सी एक्ट्रेस है, तो क्या आप इस एक्ट्रेस को टच कर पाओगे फिजिकली? नहीं कर पाओगे ना। तो आप क्या करोगे, आप सिर्फ इसकी स्क्रीन को टच कर पाओगे, आप इसको टच नहीं कर पाओगे। तो वही चीज़ होती है software, जिसको टच नहीं करा जा सकता। Software can be executed by hardware. Software हमेशा कब एग्जीक्यूट होगा? हमेशा hardware के साथ ही एग्जीक्यूट होगा। It can not, right, it can not be executed without a hardware. अगर hardware नहीं होगा तो software भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। वायरस हमेशा software को इफ़ेक्ट करता है, hardware को इफ़ेक्ट नहीं करता। डुप्लीकेट कॉपीज software की बना सकते हैं हम। और software can be transferred electronically, software transfer हो सकता है इलेक्ट्रॉनिकली। और software का एग्जाम्पल्स क्या हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ये सब software के एग्जाम्पल्स हैं। software के कितने टाइप्स हैं ये इंपॉर्टेंट है, तो आपको करना क्या है, मैं जैसे जैसे लिखती जा रही हूँ आपको उसी तरीके से लिखना है और अपनी कॉपी में फेयर कर लेना है इसको, ठीक है। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि यहाँ से एक दो नंबर के क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो टाइप्स ऑफ software आपके कौन कौन से software होते हैं? सबसे पहला software होता है आपका सिस्टम software, दूसरा होता है आपका एप्लीकेशन software, तीसरा है आपका यूटिलिटी software, और चौथा है आपका अदर सॉफ्टवेयर्स, राइट। तो एप्लीकेशन software में आपके कौन कौन से software आ सकते हैं? पहले तो सिस्टम software की बात करते हैं। सिस्टम software में आ जाता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, दूसरा है आपका कंपाइलर, तीसरा है आपका interpreter, fourth one is linker और लोडर। ये है आपके सिस्टम software. अब आपके एप्लीकेशन software में आ जाते हैं M S Word, M S Excel, M S Access, PowerPoint, वही हो गया, एक्सेल ही हो गया आपका, पावर पॉइंट सॉरी, पेंट, ये सब आ जाते हैं आपके एप्लीकेशन software में। अब यूटिलिटी software में आ जाती हैं आपके जैसे कि antivirus, disk cleanup, disk defragmented, और आपके अदर software में आ जाते हैं जैसे कि freeware, shareware, OSS. All right, समझ में आ गया आपको? ये सब चीज़ें आपको क्या कर लेनी है, किसी कॉपी में नोट डाउन कर लेनी है, because it is very important from exam point of view, क्योंकि आपको ये दे दिया जाएगा कि कंपाइलर जो है वो किस तरीके का software है, तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि कंपाइलर एक सिस्टम software है। आपसे पूछा जा सकता है कि एम एस एक्सेल किस तरीके का software है, तो एम एस एक्सेल एक एप्लीकेशन software है। एंटीवायरस कैसा software है, एक यूटिलिटी software है। डिस्क क्लीनअप कैसा software है, एक एक यूटिलिटी software है। ठीक है, फ्रीवेयर, शेयरवेयर, क्या ये software हैं? तो हाँ, ये भी software हैं आपके। ठीक है, सिस्टम software की अगर हम बात करें, सिस्टम software, तो ये क्या होते हैं सिस्टम software? सॉरी, कंप्यूटर के जितने भी सिस्टम हैं उनको आपस में कनेक्ट करके रखता है सीपीयू मदरबोर्ड के थ्रू। ठीक है, कंप्यूटर के जितने भी सिस्टम हैं, सिस्टम software उनको कनेक्ट करके रखता है आपस में सीपीयू और मदरबोर्ड के थ्रू। सिस्टम software किस काम आता है? It is use for operating hardware, जैसे operating system. System software use होता है hardware, hardware को ऑपरेट करने के लिए, जैसे कि हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब आप मुझे ये बताइए, क्या आप माउस को या फिर कीबोर्ड को चला सकते हो बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के? अगर आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम ही नहीं डला हुआ सामने, तो क्या आप माउस को आप कुछ भी करते रहो तो सामने आपकी स्क्रीन पे कुछ दिखेगा ही नहीं, आप कीबोर्ड से कुछ भी टाइप करते रहो आपका इनपुट जाएगा ही नहीं, क्योंकि हमारे पास है ही नहीं अंदर सिस्टम software कोई। ठीक है, जब ऑपरेटिंग सिस्टम को हम इंस्टॉल करते हैं तो उसमें सिस्टम software भी इंस्टॉल हो जाता है अपने आप, राइट। तो एक और हम फिर से मैं आपको बता देती हूँ कि सिस्टम software क्या होता है। जो कंप्यूटर को चलाने में मदद करते हैं सिस्टम software होते हैं। ध्यान से सुनना है और अगर नोट डाउन करना है तो नोट डाउन कर लो। जो कंप्यूटर को चलाने में मदद करते हैं सिस्टम software कहलाते हैं। इनको कंप्यूटर में अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं होती। जब भी आप विंडो को इंस्टॉल करते हैं वैसे ही ये कंप्यूटर की मेमोरी में आ जाते हैं। ठीक है, जैसे ही कोई विंडो इंस्टॉल होगी वैसे ही आपकी कंप्यूटर की मेमोरी में आ जाएगा सिस्टम software.
ऑल राइट, तो जो सिस्टम software है, जब ऑपरेटिंग सिस्टम को हम विंडोज़ को ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करते हैं तो सिस्टम software भी अपने आप ही इंस्टॉल हो जाता है साथ साथ। Provides platform for running application software, ये एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है एप्लीकेशन software को रन करवाने के लिए। अब आपके पास है ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, विंडोज़ आपके सामने खुल गई, ऑपरेटिंग सिस्टम आपका डल गया, तो ये Microsoft Word, Excel, Access, PowerPoint, Paint, ये सब इसी के ऊपर चलेंगे ना। कहीं ऐसा तो नहीं है ना कि भाई ये ऑपरेटिंग सिस्टम है नहीं आपके उसमें डला हुआ और कोई ना कोई या फिर सिस्टम software तो कुछ डला नहीं हुआ और आपने एक्सेल चला दिया बेमतलब में, या फिर आपका पावर पॉइंट चल रहा है, नहीं चलेगा ना। तो वो तभी चलेगा जब सिस्टम software आपका डला होगा उसमें, ठीक है। सिस्टम software इंडिपेंडेंटली रन करता है या फिर वर्क करता है। यूज़र सिस्टम software से इंटरेक्ट नहीं करता बिकॉज ये बैकग्राउंड में काम करता है। अब आपको कुछ भी काम करना है तो आप गूगल पे जाएंगे, वहाँ काम करेंगे, जीमेल खोल लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप एप्लीकेशन software यूज़ कर लेंगे, आप इंटरप्रेटर, लिंकर, लोडर, ये सब इनके साथ आपका क्या काम है, आप मुझे ये बताइए। तो डायरेक्ट यूज़र जो होता है, ये कंपाइलर, इंटरप्रेटर, ये अपने आप ही काम करते हैं अंदर, ठीक है। तो ये डायरेक्ट जो होते हैं, ये आप जो आपका यूज़र होता है ना, आप लोग इनसे डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं करते हो। आप लिंकर से, लोडर से, इंटरप्रेटर से, कंपाइलर से डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं करते, ये अपने आप ही बैकग्राउंड में काम करते रहते हैं अपना, ठीक है। अपने आप रन करते हैं। जैसे ही आप कंप्यूटर को ऑन करते हो तो ये अपने आप ही रन करता है सिस्टम software, और जैसे ही आप कंप्यूटर को ऑफ करते हो वैसे ही सिस्टम software ऑफ हो जाता है। समझ आ गया? तो अब हम बात करते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। सिस्टम software हमने पढ़ लिया कि क्या होता है, अब हम पढ़ेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। इसको मैं इरेज कर देती हूँ। अब बात करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। ये डायग्राम आपको बना लेना है ऑपरेटिंग सिस्टम का। ये है आपका एप्लीकेशन, ये है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, यहाँ पर है आपका hardware, ये है आपका Hardware. Hardware में भी ये हो गया आपका सीपीयू, एक हो गया आपका इनपुट आउटपुट डिवाइस, तीसरा हो गया आपका Hardware में रैम। ये हो गए यूज़र्स आपके multiple, user one two three four five six and so on, right. User को Hardware के साथ, just a minute, yes, user को Hardware के साथ जोड़ने का काम करता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। मतलब कि इस यू, इन यूज़र्स को Hardware के साथ जोड़ने का काम करेगा ये बीच वाला ऑपरेटिंग सिस्टम। ये एक इंटरफेस की तरह काम करता है बिटवीन यूज़र एंड Hardware. एक इंटरफेस की तरह काम करेगा बिटवीन यूज़र और Hardware के बीच में एक इंटरफेस की तरह ये काम करेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम अगर हमें क्यों चाहिए, अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो होगा क्या? मान लो ये ऑपरेटिंग सिस्टम हम गायब कर दें बीच में से तो होगा क्या? देखिए तो क्या होगा, अगर कोई भी यूज़र किसी Hardware को एक्सेस करना चाहता है, ठीक है, अगर कोई भी यूज़र किसी Hardware को एक्सेस करना चाहता है तो उसके लिए उसको लिखना पड़ेगा एक program to access the device. For example कि अगर मुझे कुछ प्रिंट प्रिंट कराना है तो मैं डायरेक्ट प्रिंट पे जाके प्रिंट ये प्रिंट नहीं करा पाऊँगी, मुझे उसके लिए एक बहुत बड़ा सा प्रोग्राम लिखना पड़ेगा ताकि प्रिंटर को पता चल जाए कि भाई उसको कुछ प्रिंट कराना है, ठीक है। सबसे पहले मुझे सीपीयू को इन्वोक करना पड़ेगा, फिर मुझे इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को इन्वोक करना पड़ेगा कि भाई मुझे प्रिंट कराना है, आप खड़े हो जाओ और आपको प्रिंट करना है। उसके बाद में मैं इसको एक प्रोग्राम लिख के दूंगी ताकि ये प्रिंट हो जाए, ठीक है। इसकी वजह से यूज़र और Hardware के बीच में कम्युनिकेशन कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। अब भाई बार बार आप प्रोग्राम लिखोगे इतना तो यूज़र के बीच में और आपके Hardware के बीच में जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। इसीलिए हमें ज़रूरत पड़ती है हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम की, ताकि ये सब ना हो। अब तो आपको क्या है, जब ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आपको भैया प्रिंट है, ऊपर प्रिंट की कम प्रिंट दिख रहा है आपको, उस पर क्लिक करना है, प्रिंट हो जाएगा, है ना। कोई भी फाइल है वो निकल के आ जाएगी। अगर ये ऑपरेटिंग सिस्टम ही ना हो तो हमें इतना बड़ा पहले तो प्रोग्राम लिखना पड़ेगा, पता नहीं कितने पेजेस का तो प्रोग्राम लिखना पड़ेगा, फिर उसको इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को, सीपीयू को इन्वोक करना पड़ेगा और उसके बाद जाके कुछ आपका काम होगा, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन होगी वो बहुत ज़्यादा ही कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। तो इस कॉम्प्लेक्स आ, इस कॉम्प्लेक्सिटी को दूर करने के लिए, इस कन्वीनियंस को प्रोवाइड करने के लिए हमारे पास है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जांपल्स क्या हैं? जैसे विंडोज़, लाइनक्स, मैकिंटोश, ये सब होते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जांपल्स। ठीक है, प्राइमरी गोल होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का to provide convenience. Primary goal क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम का? कन्वीनियंस प्रोवाइड करवाना यूज़र्स को। ऑल राइट, तो अब यूज़र चाहता है कि भैया टास्क ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्म हो। टास्क ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्म हो मतलब जो थ्रूपुट है, उसका थ्रूपुट है वो ज़्यादा हो। थ्रूपुट क्या होता है? जितना ज़्यादा टास्क एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, कि उस उतना ज़्यादा उसका थ्रूपुट होगा। मतलब जितना ज़्यादा एग्जीक्यूशन स्पीड होगी उसका, जितना ज़्यादा एग्जीक्यूट होगा टास्क, उतनी ज़्यादा उसकी थ्रूपुट होगी। तो यूज़र चाहता है कि भाई नंबर ऑफ़ टास्क जो है वो ज़्यादा परफॉर्म हो। हमें ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए जिसका थ्रूपुट जो है वो ज़्यादा हो और वो कन्वीनियंट भी ज़्यादा हो। तो ऑपरेटिंग सिस्टम हमें कैसा चाहिए होता है? जो कि कन्वीनियंट हो और जिसका थ्रूपुट भी ज़्यादा हो। ठीक है, हमें इस तरीके का ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल क्या होते हैं? जैसे लाइनक्स, मैकिंटोश, ये एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम है, Windows, Windows ten, Windows nine, Windows eight, ये सब आती है ना, तो ये विंडोज़। तो पहले तो विंडोज़ ने कम से कम नहीं तो 95 टू 97 परसेंट मार्केट एक्वायर कर रखी थी, लेकिन अब जो है ये लाइनक्स और मैकिंटोश भी आ गए हैं, तो अब विंडोज़ की मार्केट एक्वायरेशन करीब 80 परसेंट से 85 परसेंट है, बाकी 15 परसेंट इन दोनों ने कर रखा है। आप कभी भी देखना, आप फ़ोन चलाओगे एंड्रॉयड का, उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम है। आप विंडो कभी भी किसी लैपटॉप को चलाओगे तो उसमें देखना यूजुअली विंडोज़ ही डली होती हैं उसमें, ठीक है, विंडोज़ का ही ऑपरेटिंग सिस्टम डला होता है जनरली। तो फंक्शनैलिटी क्या है इस ऑपरेटिंग सिस्टम की, मतलब इस ऑपरेटिंग सिस्टम को फंक्शंस क्या होते हैं इस ऑपरेटिंग सिस्टम के, कि हमें ये फंक्शंस, हमें जो है ऑपरेटिंग सिस्टम ज़रूरत क्या है इसकी। सबसे पहली फंक्शनैलिटी है ऑपरेटिंग सिस्टम की प्रोसेस मैनेजमेंट की। हमें अपने सिस्टम में प्रोसेस को मैनेज, ठीक है, हमारे सिस्टम में ये प्रोसेस को मैनेज करता है। फॉर एग्जांपल मैंने एक बार में Microsoft Word, Microsoft Paint, Microsoft Excel, Microsoft Office ये सारी चीज़ें चला ली। अब इस प्रोसेस को कैसे एग्जीक्यूट करना है, इस सारे प्रोसेस को कैसे एग्जीक्यूट करना है, वो ये देखता है कि वो ये देखता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। कि मतलब कि एम एस ऑफिस भी खोल लिया मैंने, एम एस एक्सेल भी खोल लिया, मैंने दस चीज़ें खोल रखी हैं, दस सारे तरीके के एप्लीकेशन software मैंने खोले हुए हैं। अब इन सब सॉफ्टवेयर्स को कैसे एग्जीक्यूट करवाना है, कैसे इन प्रोसेस को एग्जीक्यूट कराना है, उसे हम बोलते हैं CPU scheduling. CPU scheduling मतलब क्या होता है कि सीपीयू पे कैसे प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना है, वो होता है सीपीयू शेड्यूलिंग। सीपीयू पे प्रोसेस को एग्जीक्यूट कैसे कराना है उसे बोलते हैं हम सीपीयू शेड्यूलिंग। अब सीपीयू शेड्यूलिंग आपका है क्या, ये मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि इसका मतलब है कि मान लीजिए आपने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, पेंट, ये सब चीज़ें चला रखी हैं। अब कौन सा काम पहले होगा और कौन सी जो इंस्ट्रक्शन है वो पहले एग्जीक्यूट होगी, first come first serve method इसमें यूज़ होगा, ठीक है। तो सीपीयू शेड्यूलिंग के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि ये होता क्या है। CPU scheduling is first come first serve, right. तो क्राइटेरिया अराइवल टाइम होता है इसमें कि भाई जो पहले आया उसको एग्जीक्यूट करता है ये। क्राइटेरिया अराइवल टाइम मतलब जो पहले आया उसको एग्जीक्यूट करेगा। अब इसमें मतलब क्या है इसका, मान लो कि ये प्रोसेस नंबर है, ये हमारे पास अराइवल टाइम है, this is your burst time, process one, process two, process three, process four, process five, right. मान लो ये है एक्सेल का प्रोसेस, ये है पावर पॉइंट का, ये पेंट का, ये प्रोसेस चलाया हुआ है आपने ऑफिस का, एम एस ऑफिस, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसका अराइवल टाइम है ज़ीरो सेकेंड्स, इसका अराइवल टाइम है टू सेकेंड्स, इसका अराइवल टाइम है सिक्स सेकेंड्स, इसका है सेवन सेकेंड, इसका बर्स्ट टाइम है थ्री, इसका बर्स्ट टाइम है टू, इसका बर्स्ट टाइम टू और इसका बर्स्ट टाइम भी टू सेकेंड्स। इसका मतलब क्या है बर्स्ट टाइम का, कि कितनी देर तक वो प्रोसेस चलेगा। फॉर एग्जांपल कि ज़ीरो सेकेंड में ये प्रोसेस अराइव हुआ और तीन सेकेंड्स तक इस प्रोसेस को चलना है, तो हम बनाएंगे कैसे इसकी टेबल, ये बनेगी कुछ इस तरीके से।
ये ज़ीरो से हमेशा ज़ीरो से ही स्टार्ट होता है, ज़ीरो सेकेंड से। ज़ीरो सेकेंड्स पे पी वन प्रोसेस आ गया। अब ये जो प्री वन प्रोसेस है ज़ीरो सेकेंड पे आया, इसको तीन सेकेंड्स लगेंगे एग्जीक्यूट होने में, तो थ्री सेकेंड्स यहाँ पर आ गए, ठीक है, तीन सेकेंड्स लगे। अब टू सेकेंड्स में जो पी टू था वो वेटिंग में था, वो वेटिंग में था, तो यहाँ पर आ गया आपका पी टू। पी टू को कितना टाइम लगा, दो सेकेंड्स पी टू को भी चाहिए, तो तीन से पाँच, दो सेकेंड पी टू ने ले लिए, पाँच सेकेंड्स हो गए। अब छठवें सेकंड में आना है पी थ्री को, सिक्स सेकंड में आना है पी थ्री को, तो फाइव से सिक्स का स्लॉट तो हमारा क्या हुआ, खाली रहा, क्योंकि सिक्स सिक्स्थ में आना है ना पी थ्री को, तो तो छठे में आएगा पी थ्री, तो ये हमारा सिक्स्थ में आ गया पी थ्री। ये कितना टाइम ले रहा है आपका, टू सेकेंड्स, एट। अब क्या है, सेवन सेकेंड। अब ये वेटिंग में आपका जो पी फोर वेट कर रहा है, अब हमारा पी फोर यहाँ पर आ गया और पी फोर वेट कर रहा था हमारा, तो ये भी टू सेकेंड्स लेगा, तो टेन सेकेंड्स इसने ले लिए। तो टोटल अगर आपसे टाइम पूछे कि इस पूरे प्रोसेस को एग्जीक्यूट होने का, इस पूरे प्रोसेस को P one, P two, P three और पी फोर को एग्जीक्यूट होने में कितना टाइम लगा, तो P one, P two, P three, P four को एग्जीक्यूट होने में लग गए हमारे ten seconds. All right, so this is known as C P U scheduling. दूसरा काम क्या होता है इसका, रिसोर्स मैनेजमेंट का। Second function is resource management. दूसरा काम है रिसोर्स मैनेजमेंट का। इसमें पैरेलल प्रोसेसिंग यूज़ होती है, राइट right? अगर मल्टीपल यूज़र सर्वर लेवल पे एक hardware को एक्सेस कर रहे हैं, उस टाइम पे रिसोर्स मैनेजर की तरह काम करता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम किस यूज़र को कितने टाइम के लिए hardware की एक्सेस देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं मान लो छः यूज़र्स हैं और वो एक सीपीयू को एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है, तो ये रिसोर्स मैनेजमेंट ये देखेगा कि भैया पहले यूज़र ने उस सीपीयू को पकड़ा हुआ है, होल्ड कर रखा है, तो ये रिसोर्स ये मैनेज करेगा, ये इस तरीके से रिसोर्स मैनेज करेगा कि पहला यूज़र कितनी देर तक के लिए उसको होल्ड रखे और दूसरा यूज़र के पास वो कब चला जाना चाहिए, तीसरे यूज़र के पास कब चला जाना चाहिए, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला, ठीक है। तो इस तरीके से रिसोर्स की मैनेजमेंट करता है। तीसरा काम इसका होता है स्टोरेज मैनेजमेंट का।
थर्ड इसकी फंक्शनैलिटी होती है स्टोरेज मैनेजमेंट की। स्टोरेज मैनेजमेंट मतलब जो डाटा हम परमानेंटली स्टोर करना चाहते हैं उसे कैसे स्टोर करना है वो देखता है ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, उसको ऑपरेटिंग सिस्टम देखेगा। ये इसे देखता है फाइल सिस्टम के थ्रू, जैसे कि N I F S, C I F S, ये इसको देखेगा इन दोनों चीज़ों के थ्रू। चौथा काम है इसका मेमोरी मैनेजमेंट। मेमोरी मैनेजमेंट मतलब रैम, कि रैम हमारी लिमिटेड होती है तो ये देखता है कि कितनी मेमोरी फुल होनी चाहिए, कितनी मेमोरी में क्या होना चाहिए और हमारी रैम को कितना होना चाहिए कि वो खाली भी रहे, पूरी की पूरी ओवरलोड ना हो जाए। तो ये सब देखेगा, मेमोरी मैनेजमेंट का भी काम करेगा ये स्टोरेज मैनेजमेंट। चौथा मेमोरी मैनेजमेंट, और ये काम करेगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी वो कैसे, जैसे कि हम ओपन करते हैं अपनी विंडोज़ को तो वो पासवर्ड माँगता है, इस तरीके से वो हमारी हर फाइल को, हर डाटा को सिक्योर रखता है। ठीक है, कार्प्रो सिक्योरिटी सिस्टम के थ्रू, कार्प्रो सिस्टम, कार्प्रो सिक्योरिटी सिस्टम को यूज़ करके ये हमारी फाइल्स को, हर चीज़ को स्टोर या फिर सिक्योर रखता है या फिर प्राइवेसी इस तरीके से उसकी मेंटेन रखता है। आई होप आपको समझ में आया होगा जो मैंने आपको समझाया। तो ये था आज के लिए। अगली बार हम क्या करने वाले हैं, अगली बार हम करने वाले हैं ऑपरेटिंग सिस्टम हो चुका हमारा, कंपाइलर, इंटरप्रेटर, ये सब हम पढ़ेंगे। फिर एक एक करके हम ऑपरेट, जैसे कि M S Office, M S Word, Excel, ये सब पढ़ने के बाद में हम अपना शुरू करेंगे रैम रोम, या फिर पहले रैम रोम आपको करा के फिर इसके बारे में आगे हम कर लेंगे पूरा। ठीक है, till then take care all of you and keep studying.